इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी सुपर्जोल 40 tablet एक दवा है जो आपके पेट में उत्पादित acid की मात्रा को कम करती है इसे पेट और आंत के acid से संबंधित रोगों जैसे सीने में जलन, acid reflex, पैप्टिक अलसर डिजीज और बहुत अधिक acid बनने से जुड़ी पेट की कुछ अन्य कंडीशन के इलाज के लिए इस्तिमाल किया जाता है सुपरजोल 40 टैबलेट का इस्तिमाल पेट के अलसर और acidity को रोखने के लिए भी किया जाता है जो की लंबे समय तक दर्ड निवारक दवाओं के उपयोग के कारण होती है यह proton pump inhibitor यानि की PPI के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंधित है इस दवा को हो सके तो सुभा खाने के एक घंटे पहले लिया जाना चाहिए डोज आपकी underlying condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी अगर आपके लक्षन जल्दी से ठीक हो जाते हैं तब भी आपको निर्धारित अवधी तक इसका सेवन जारी रखना चाहिए आप समय समय पर काम मातरा में भोजन करके इलाज की कुशलता बढ़ा सकते हैं और जैसे चाय और कॉफी जैसे कैफीन युक ड्रिंक्स और मसालेदार या फैटी खाना खाने से बच सकते हैं इस दवा के साथ देखे गए सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, सिर्दर्द, चक्कर आना, पेट फूलना, यानि की गैस बनना, डायरिया, यानि की दस्ट और पेट में दर्द शामिल हैं ये लक्षन आमतोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते, तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें लंबे समय तक इस दवा के इस्तिमाल से साइड इफेक्ट का जोखिम बढ़ सकता है उदाहरन के लिए एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का इस्तिमाल आपके हड़ी के फ्रेक्चर का जोखिम बढ़ा सकता है विशेश रूप से हाई डोज के साथ घडियों की क्षती यानि की ओस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों जैसे केलशियम और विटमिन डी सप्लीमेंट लेने के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवर समबंधी गंभीर समस्याएं हैं HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं और अतीत में इसी तरह की दवाओं से कभी अलजिक रियेक्शन हुए या हड़ी के नुकसान यानि की ओस्टियो परोसिस से पीडित है तो आपको अपने डॉक्टर को बताने की जरूरत है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद